दोस्तों संसद में आज है तो वक्फ अधिनियम यानि के वक्फ में जो बन्दाओं किये जा रहे हैं उसको तादलुक से बिल पेश हुआ है और संसद में अलग अलग संसदों ने इस पर जो विपक्षी संसद उन्होंने चर्चाई की है आए उन सारी चर्चाओं को हम इस वी को देखे गे कि उन्होंने इसमें क्या कहा है रहमाने रहीम जड़ाबे सादर मैं आपकी तवज़ो इस तरफ चाहता हूँ आपके मादेम से कि मैं वाहिद आदमी हूँ इस तरन में जिसमें वन में कमेटी आपके दौरा बनाए गई सरकार के और मैं उसमें पेश हुआ वन गुर्मीट की मनशा के मताबिक नहीं थी वन टौन्टी ट्री परपर्टी में जब मनशा के खिलाफ हमारे नहीं आए मनशा के मताबिक नहीं आई तो हमने टू मैं कमेटी बनाई और टू मैं कमेटी ने भी कोई रिपोर्ट वकफ बोर्ट को नहीं दी जबके वकफ एक जो ह 1995 जो है वो पार्लेमेंट से पार्श चुदा है कि हम पार्लेमेंट के जो इहतरा में उसका नहीं कर रहे उसके हुकूब का इसी तरह से सर सुभाई हुकूमतों को इखियार दिया गया सर हिंदू एंटुमन में जो करनाटका और तमिलाड में है वहाँ कोई मुस्लिम नहीं हो सकता और 26 में आर्टिकल 26 का पाइलेशन है चार धाम में ये लिखा हुआ हुआ वाज़े तोर पर कि सिर्फ हिंदू होगा बिहार उडिसमें भी यही लिखा हुआ है पंजाब हर्याना में गुर्दवारा बरबंदग कमेटी में सिर्फ सिख होगा और्ली और ये उनका अधिकार है जिसको माना गया है लेकिन मुस्लिम के साथ में यह निया क्यों है सर मैं आपकी तवज़ के दाता हूँ दुनिया का सबसे पहला वकफ खाने कावा मक्के में है क्या हम उसके उपर भी सवाल उठाएंगे कि वहापर भी हमारा को हिंदु भाई हो हम अपने वकार को अपने इज़त को अपने मुल्क की अपने शान को सम्विदान को खुद अपने पेरों तले लोंद रहे हैं और वकफ एक मुसल्मानों का मजभी अमल है एक मजभी फरीजा है इससे उनको महलूम कंस्टिशुशन के जरीए से भी कोई टाकत नहीं कर सकती सर यह हम बहुत बड़ी गल्ती करने जा रहे हैं जिसका खुम्यादा हमें अभी नहीं सदियों तक हम भुगतते रहेंगे क्योंकि हम खुद अपने कंस्टिशुशन को सम्विदान को उसकी पामाली कर रहे हैं अगर हमें इस सिल्चले में मैंने सर पूरा पूरा मैंने वो उसको बड़िया है और मैंने पूरी चालीश तरामीम जो उसमें गलत है उसको लिकर दिया लिकर जो है मैं लेकर आ रहा हूँ सर इसके जरीए से सरकारी अमले को बाज़ाबता तोर पर यहाख आखी लोग कलेक्टर को दिया जा रहा है सर्वे कमिशनर के इक्तियाराथ खतम किये जा रहे है आखी सर्वे कमिशनर भी तो गोर्मिंट ओफ इंडिया का होता है सर ऐसे कैसे कर सकते हैं हम और फिर सर उसमें मेरे मजभब के मुदालिक चीज़े है तो वो कैसे कोई दूसरे ते करेगा क्या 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 क जिसकी वज़े से सब लोग अपने आपको असे हाए महसूस कर रहे हैं दस साल से जो मुल्क में माइनोर्टीज के साथ उनके हुकुक के साथ उनके रिलिजिन फ्रीडम के साथ जो खिरवार के जा रहा है उससे रूख काप जाती है और यह ऐसा महसूस होता है कहीं ऐसा ना हो कहीं ऐसा ना हो कि जन्ता इन हुकुक के लिए कंसिश्टों को बचाने के लिए दोबारा सबकों पर आ जाए यह दोस्तों यहाँ पर मुईब तुन ने खुले खुले अलफाज में बताया कि वक्फ यह है तो एक धरम का मुद्दा है और इसको वक्फ चलाना काम यह सो सिर्फ मुसल्मानों का है क्योंकि इसमें जो मुसल्मानों की जो मसाइल है उनको हल किये जाते है जैसे के पुरान में क्या है वगरवगरव सारे बाते इसमें वग्फों में जो मुस्लिम अधिकारी है वो सब ये समझ सकते हैं उन्हों कहा है कि खानक बाइए ये तो सबसे पहला वग्फ है इसमें और साथ सदों ने अपने अपनी राय रखी है अगली वीडियो में मैं आपको उसी के बार में पताने वाला हूँ दोस्तों ये वीडियो अगर आपको अच्छे लगे तो इसे लाइक कीजिए अपने दोस्तों में ज़रूर शेयर कीजिए चैनल पर पहली बार आये हैं तो इसको सब्सक्राइब जरूर करनी जीए